Hello friends, welcome back to my YouTube channel Education Arena. मैं Prince Dwivedi अपनी दूसरी वीडियो के साथ आपके सामने उपस्थित हूँ। तो चलिए मैं ये आपके लिए दूसरा पार्ट लेके आया हूँ determiners का, जो कि आज मैं आपको बताऊंगा कि where to use every and each, each और Every का प्रयोग कहाँ पे करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें, लाइक्स कर दें और बेल आइकन को दबा दें, क्योंकि जब मैं अगली वीडियो डालूं तो पहली अपडेट आपके पास पहुंच जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है each and every. As you all know that, हम सब जानते हैं कि ईच और Every दोनों का एक ही मतलब होता है, प्रत्येक। प्रत्येक, ईच और Every का दोनों का मतलब प्रत्येक होता है, लेकिन अब इसको यूज़ कहाँ पे करना है ये हम नहीं जानते। तो चलिए सिंपल भाषा में मैं आपको समझाता हूँ, सिंपल लैंग्वेज में, कि इसको यूज़ कहाँ पे करते हैं। तो देखिए, ईच जो है वो दो या मोर देन टू, मतलब दो या दो से ज़्यादा के लिए यूज़ किया जाता है। टू और मोर देन टू के लिए हमारा ईच यूज़ होता है, मतलब दो या दो से ज़्यादा के लिए हमारा ईच यूज़ होता है। But every is use only for the more than two, और जो Every होता है वो सिर्फ दो से ज़्यादा के लिए यूज़ होता है। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि जो ईच है वो Every की जगह यूज़ हो सकता है, but every can not be used in place of each. Each जो है Every की जगह यूज़ किया जा सकता है, बट Every को ईच की जगह यूज़ नहीं किया जा सकता, क्योंकि टू के साथ Every को यूज़ नहीं किया जा सकता, बट मोर देन टू के साथ ईच को प्रयोग किया जा सकता है। जैसे let's take one example, each of the two girls gets a prize, each of the two girls gets a prize. यहाँ पे देखिए कितनी गर्ल्स हैं, टू गर्ल्स हैं, इसीलिए यहाँ पे ईच का यूज हुआ है। अगर हम यहाँ पे Every का यूज कर देते तो ये गलत हो जाता है, Every, Every यहाँ पे गलत हो जाता, क्योंकि सिर्फ टू हमने पढ़ा है कि टू के साथ ईच लगेगा, बट Every टू के साथ नहीं लगेगा, इसीलिए हमने यहाँ पे each of the two girls gets a prize. अगर हम बोल देते कि every of the two girls gets a prize तो this will be the wrong. अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, each of the ten students gets a prize. यहाँ पे देखिए दो से ज़्यादा के लिए भी ईच का यूज हुआ है। टेन स्टूडेंट्स, टेन स्टूडेंट्स दो से ज़्यादा हैं कि नहीं है? हैं, इसी, इसलिए भी you each use हुआ है।
अब देखिए, every student get gets a prize, every student gets a prize. अब यहाँ पे हमने Every को क्यों यूज़ किया, क्योंकि देखिए स्टूडेंट की नंबर हमको नहीं मालूम है, बट ये मोर देन टू है, मोर देन टू है, इसलिए हमने Every का यूज़ किया। ये आगे आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा। देखिए मैं एक और एग्जांपल आपको बताता हूँ। देखिए ईच जो होता है is use for definite numbers, means जो ईच होता है उसका प्रयोग निश्चित संख्या के लिए किया जाता है। निश्चित संख्या मतलब जिसमें हमको संख्या पता हो। जैसे हमने ऊपर एग्जांपल देखा, each of the two girls gets a prize, तो यहाँ पे हमको पता है कि कितनी गर्ल्स हैं, टू गर्ल्स हैं, नंबर हमारा फिक्स्ड है कि टू गर्ल्स है, इसीलिए हमने ईच का यूज़ किया है, है ना। अब दूसरा नियम देखते हैं, rule, every is use for indefinite number, मतलब कि Every को उसी का उल्टा अनिश्चित संख्या के लिए यूज किया जाता है। मतलब जहाँ पे आपको नंबर नहीं पता रहेगा कि कितने गर्ल्स हैं या कितने कुछ भी चीज़ हैं। जैसे हमने यहाँ पे एग्जांपल लिया every student gets a prize, तो यहाँ के आपको नंबर पता है कि कितने स्टूडेंट हैं, नहीं पता है, इसीलिए हमने Every का यूज़ किया है। तो आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए एक और रूल आपको बताता हूँ। ईच का प्रयोग इंडिविजुअलिटी या सेपरेट एक्शन को दिखाता है, मतलब कि इंडिविजुअलिटी एक एक करके या फिर अलग कोई कार्य हो रहा है, अल-, अलग हट के कोई कार्य किया जा रहा है, वहाँ पे ईच का प्रयोग होता है। बट Every का जो यूज होता है वो ग्रुप में एक्शन को दिखाता है। Every का यूज ग्रुप में एक्शन को दिखाता है। तो चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। तो एग्जाम्पल है each student was given a certificate by the chief guest one by one. यहाँ पे ये देखिएगा आप कि एक्शन हो रहा है लेकिन एक एक करके दिया जा रहा है सर्टिफिकेट, इंडिविजुअलिटी एक्शन हो रहा है, सेपरेट एक्शन हो रहा है, इसलिए यहाँ पे ईच का स्टूडेंट ईच यूज किया गया है। अब देखिए दूसरा एग्जाम्पल हम लेते हैं, each student went to meet the chairman in line, मतलब कि एक बच्चा जा रहा है, मतलब प्रत्येक बच्चा जा रहा है, तो यहाँ पे सेपरेट एक्शन हो रहा है, इसलिए ईच यूज हुआ है। अगर हम ग्रुप की बात करें, ग्रुप में एक्शन होता है तो वहाँ Every लगता है, जैसे every student has a book, तो देखिए बुक सब बच्चों के पास है, तो ये ग्रुप में एक्शन हो रहा है कि बुक जो है सब बच्चों के पास है। अब जैसे Every स्टूडेंट वाज हैप्पी, सारे बच्चे खुश थे, तो देखिए ग्रुप में हो रहा है, जब खुश हुए तो सब खुश हुए, कोई अकेला खुश नहीं हुआ। तो चलिए यहाँ से ये क्लियर हो गया। अब एक चीज़ मैं आपको और बता देना चाहता हूँ कि जो ईच है, ईच एक प्रोनाउन भी है और एडजेक्टिव है। Each is a pronoun and also adjective, that is why we use of after each. इसीलिए हम ऑफ का यूज करते हैं ईच के बाद। ये प्रोनाउन है और एडजेक्टिव है, इसीलिए हम ऑफ का प्रयोग करते हैं। जैसे हमने कहा किया, देखिए यहाँ क्या किया था हमने, each of the two girls, तो यहाँ पे ऑफ का प्रयोग किया, तो ऑफ का प्रयोग ईच के बाद किया जा सकता है, क्योंकि क्यों किया जा सकता है, क्योंकि ईच जो है प्रोनाउन भी है और एडजेक्टिव है, बट Every सिर्फ एडजेक्टिव है, प्रोनाउन नहीं है, इसलिए इसके बाद ऑफ का प्रयोग करना गलत होगा। तो आशा है आप लोगों को ये टॉपिक हमारा पार्ट टू determiners का समझ में आया होगा। चलिए लास्ट में मैं आपको एक प्रोवर्ब बता देता हूँ कि one nail drives out another, one nail drives out another का मतलब होता है कांटा ही कांटे को निकालता है, या फिर हम ऐसा भी कह सकते हैं कि जहर ही जहर को काटता है। Thank you, support बनाए रखिए, ऐसी ही आपको नॉलेजेबल वीडियो मिलती रहेंगी। तो चलिए हम अगले वीडियो में कुछ और अच्छा लेके आएंगे आपके लिए।